तेज़ बढ़ने का जो सबसे सिंपल सा तरीका है वो होता है धीरे धीरे ग्रो करना, है ना। ये बहुत अच्छी फिलोसफी की लाइन है। ये जो सबसे तेज़ बढ़ने का आगे की तरफ का जो रास्ता होता है ना, वो यही है कि जितना आप धीरे धीरे बढ़ोगे उतना ही तेज़ आगे बढ़ोगे। ओके, आप शिफ्ट होते हैं अपने चार्ट्स के ऊपर। ये पॉसिबल कैसे? देखिए, अगर हम आप ही लोगों में से किसी से बोलें कि इन्वेस्टमेंट करो, इन्वेस्टमेंट में पैसा है, हंड्रेड एंड वन परसेंट है।
ये एस्प्रेसो है जहाँ से हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। इसके ऊपर आप अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करवा करके एस्प्रेसो से ट्रेड करना स्टार्ट कीजिए। आपको दूसरे ब्रोकर से बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ यहाँ पर मिलेंगी और एक स्मूथनेस समझ में आएगी। intraday trading के लिए, ऑप्शंस के लिए और डिलीवरी के लिए सबसे बेहतरीन जो हमको ये लगता है वो है। पिछले एक डेढ़ साल से लगातार हम इसका यूज़ करें। यहाँ पर आप अपना अकाउंट ओपन करवा करके हमें अपना स्क्रीनशॉट शेयर कर दीजिएगा। एंड जो मंथली वर्कशॉप होती है अपनी वन डे की लास्ट सैटरडे को, मंथ के लास्ट सैटरडे को जो क्लास होती है, उस क्लास का फ्री एक्सेस आपको मिल जाएगा। सो, जिससे क्या होगा कि उस क्लास में काफ़ी सारी चीज़ें जो प्राइस एक्शन से रिलेटेड हैं, हमारी ट्रेड एग्जीक्यूशन से रिलेटेड हैं, जो ट्रेड हम एग्जीक्यूट करते हैं वो उसके ऊपर जो डिस्कशन होता है वो सारी की सारी चीज़ें उस क्लास में होती हैं। सो, उसका फ्री एक्सेस आपको मिल जाएगा। सो thanks and वापस चलते हो अपने वीडियो पर।
बीस ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे ना, पंद्रह ट्रेड आपके प्रॉफिट में निकलेंगे। हो सकता है पांच में लॉस हो जाए, होल्ड करो, अच्छा स्टॉक है, होल्ड करो, वो आएगा लास्ट में, वो आएगा प्रॉफिट में ही, आप लॉस नहीं देंगे। लेकिन अगर हम किसी से ये बात कहते हैं कि यार इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करो, तो दो चीज़ें जो कॉमन है, दो चीज़ें सबसे कॉमन है, क्या आंसर आता है मालूम है? कि सर इतना पैसा ही नहीं है हमारे पास, कहाँ से करें, पहले ट्रेडिंग से बना लेते हैं पैसा, उसके बाद में कर लेंगे, जब बड़ा पैसा आ जाएगा तब हम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हैं। इन्वेस्टमेंट के लिए बड़ा मोटा मोटी रकम चाहिए होती है ना, वो है ही नहीं अपने पास। दूसरा जो आपके पास सवाल आंसर आता है मेरे पास, सर इसमें तो बड़ा टाइम लगेगा, इतना टाइम थोड़ी ना है मेरे पास। देखिए, हो सकता है ये बात आपको बुरी लगे, लेकिन ये मार्केट गरीबों की नहीं है। गरीबों का सेंस हमारा दूसरा है। गरीब का मतलब कि जो रोएगा पैसे के लिए, यार मेरे पास तो पैसा ही नहीं है। जब हम इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो यार पैसा ही नहीं है, और ट्रेडिंग में लाखों रुपए खत्म कर देंगे, उसके लिए बहुत पैसा है। तो ये मार्केट उनके लिए नहीं है जो कि रोते रहें कि यार पैसा ही नहीं है हमारे पास, तो या मेरे पास इतना पैसा नहीं कि हम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर पाएं। मार्केट के लिए आप हो ही नहीं। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो भी मार्केट आपकी नहीं है। तो ये मार्केट दो ही लोगों के है, जिसके पास पैसा है और टाइम है। समझ पा रहे? जो इसको जितनी जल्दी आप ग्रैब कर लोगे ना, जितनी जल्दी इस बात को समझ लोगे, उतना ही आपका फायदा होगा। पैसे की जरूरत नहीं होती, पैसा मार्केट ही देगी आपको। यहाँ पर पैसे वाले लोग थोड़ी ना पैसा बनाने, बनाने लग जाते हैं, वरना ऐसा हो तो कितने पैसे वाले लोग पड़े हुए हैं आप ही के एरिया में। छोटे छोटे बिजनेस में ही देख करके चलो, आपसे ज्यादा पैसे वाले लोग हैं ना। अगर ऐसे हो तो stock market से खूब पैसा बना ले। हमारे ही जानने में या फिर ऐसे ही क्लासेस में डिस्कशन जब होता है तो पता चलता है किसी ने बीस लाख का लॉस किया, हम कम बोल रहे हैं, किसी ने बीस लाख का लॉस किया, किसी ने तीस लाख का। कोई कोई एक दो लोग हमारे टच में ऐसे हैं जिन्होंने करोड़ों करोड़ का लॉस किया है। तो पैसा तो उनके पास भी है।
अगर करोड़ों रुपए का लॉस करे तो मतलब उनकी कैपिटल कितनी होगी। तो अगर पैसे से मार्केट को जीता जाता ना तो पैसे वाले लोग यहाँ पर और पैसे बना ले जाते। तो बात पैसे की है ही नहीं। क्यों हम ये सारी बातें आपसे कर रहे हैं कि फिक्स्ड इनकम अगर चाहिए तो आपको इन बातों पर गौर करना पड़ेगा। और जो फालतू का रोना होता है ना कि पैसा नहीं है हमारे पास, जब पैसा होगा तब करेंगे, और टाइम भी नहीं, उसमें तो बहुत टाइम लगेगा ना, उसमें तो एक महीने छह महीने साल। अगर आपके पास सौ रुपए हैं और इन सत्तर रुपए को आप छुओगे नहीं, ऐसा नहीं है कि तीस रुपए पर आपका लॉस हो गया है तो आपने इन तीस रुपए को रिकवर करने के लिए सत्तर रुपए की क्वांटिटी यहाँ पर निकाल दी, मतलब सत्तर रुपए में से फिर आपने यहाँ से दस ले लिए, अब ये सत्तर आपके बच्चे साठ, और वो स्टॉक कौन से होंगे, सेटअप कौन सा होगा, ये बताना मेरा काम है। ये हम आपको बताएंगे कैसे स्टॉक्स को होल्ड करते हैं, क्या काम करते हैं। हमें ये देखना है, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता इसके अंदर, एकदम सिंपल। ये मेरी 200 Moving Average है। हम हमेशा ये देखते हैं कि जो सस्ती चीज़ होती है, जो सस्ता होगा हम उसको उठा लेते हैं। अच्छा, इसमें होता क्या है ना कि कोई भी स्टॉक अगर 200 के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो ये माना जाता है जनरली, जो हम लोगों को समझाया जाता है कि प्राइस स्ट्रांग है, 200 Moving Average के ऊपर आप जब स्टॉक आए तो आप बाई कर लो, और जब 200 के नीचे आए तो आप उसको शॉर्ट मार दो क्योंकि ये वीक है। आप लोगों ने सुना होगा ना, होता तो ये ना कि वी वेब, वी वेब का भी आप अगर यूज कर रहे हो तो वी वेब में क्या होता है, वी वेब ले लो या कोई भी आप Moving Average लगा लो, उसमें क्या है, स्टॉक अगर आपकी Moving Average के ऊपर है मतलब स्ट्रांग है, नीचे है तो मतलब वीक है। तो एक सिस्टम पहले बताते हैं कि 200 Moving Average के ऊपर अगर कोई स्टॉक ट्रेड करे तो आप बाई कर लो, ये खुद भी हम बताते हैं क्लास के अंदर। वो जो सेटअप होता था बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन अब अगर इसको और भी ज़्यादा हमें स्ट्रांग करना है तो आप देखिए, थोड़ा सा लॉजिक इस बात पर लगाइए कि अगर 200 के ऊपर है तो वो स्ट्रांग है, अगर 200 Moving Average के ऊपर है तो वो महंगा है। हमें वेट करना होगा स्टॉक मेरा सस्ता हो, वो गिरे, वो वीक हो। वीक ही तो स्ट्रांग बनता है ना, या स्ट्रांग स्ट्रांग बनेगा। जो सस्ता होगा स्टॉक वही तो हमारा महंगा होगा ना बाद में, या फिर महंगे को हम और महंगा करने जा रहे हैं। I think इतने में आप समझ गए होंगे कि करना क्या है। बहुत सिंपल वे से चलना है। 200 Moving Average के नीचे जो भी स्टॉक ट्रेड करेगा उसके अंदर हम लोग अपनी बाइंग पोजीशंस क्रिएट करते हैं। आधे लोग इस क्लास के अंदर ऐसे होंगे जिन्होंने डबल बुलिश और डबल बेरिश कॉन्सेप्ट को पढ़ा होगा, और आधे लोग क्लास के अंदर ऐसे होंगे जिन्होंने डबल बुलिश और डबल बेरिश कॉन्सेप्ट को पढ़ा नहीं है, क्योंकि उनके पास प्राइवेट, प्राइवेट वीडियोस की रिकॉर्डिंग्स नहीं है। तो जिनके पास, जिन्हें डबल बुलिश और बेरिश के बारे में नहीं मालूम है वो इस चीज़ को थोड़ा सा भी छोड़ देंगे। आगे चल करके जब उन्हें डबल बुलिश डबल बेरिश बताएंगे तब उस कॉन्सेप्ट को आप इसके अंदर ऐड कर दोगे, और जिन्हें मालूम है उनके लिए ये प्लस, उन्हें डबल बुलिश फॉर्मेशन को फाइंड आउट करना है रेंज के नीचे, Moving Average के नीचे जो स्टॉक होगा उसके अंदर आप डबल बुलिश की फॉर्मेशंस देखोगे, और जब प्राइस आपका डबल बुलिश के ऊपर निकलेगा तब आप यहाँ से बाइंग करिए। हमेशा रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट होगा। विप्रो है, इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं ना, Moving Average लगा लेते हैं। इस स्टॉक के अंदर हमें ये देखना है कि कहाँ पर इनके स्विंग्स ब्रेक हो रहे हैं। जो फॉर्मेशंस हमने आपको बताई हैं डबल बुलिश की, हमें ये देखना है कि प्राइस डबल बुलिश का ब्रेकआउट कहाँ पर कर। यहाँ पर कुछ एरियाज देखिए, ये ब्लैक वाली लाइन जो हमने मार्क कर रखी है ना, इन फॉर्मेशंस को देखते हुए मार्क की है। अभी भी हमें मालूम है कि प्राइस का जो लेटेस्ट स्विंग बना हुआ है, ये वाला एरिया, प्राइस को इस वाले स्विंग के ऊपर एक बार निकलने का वेट हम लोग करेंगे और 200 Moving Average के नीचे नीचे ही ट्रेड कर रहा है और इस रेंज के नीचे में जाने के बाद मगर इसने कोई स्विंग बना दिया और उस स्विंग को अगर ये ब्रेक कर देगा, हम लोग यहाँ से बाइंग पोजीशंस अपनी क्रिएट, कभी भी हम लोग 200 के ऊपर जो स्टॉक होगा ना, हम उसके अंदर बाइंग्स क्रिएट नहीं करेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ये तो ऊपर ऊपर में ट्रेवल कर रहा है अपना आराम से, तो जाने दीजिए, हमारे किसी मतलब का ही नहीं, ना ही हम इसके ऊपर टेस्ट करेंगे कोई। हमारे काम की चीज़ है कि प्राइस हमारे Moving Average के नीचे की तरफ ट्रेड करें और जैसे ही प्राइस हमारे इस स्विंग को ब्रेक करेगा, हम लोग इसके अंदर अपनी पोजीशंस क्रिएट करते हैं। टारगेट एरिया 10% का मिनिमम टारगेट हम लेकर के चलते हैं और इसके बाद में ये जो मेरी एवरेज वॉल्यूम्स होती हैं, एवरेज, Moving Average होती है, ये हमारा टारगेट एरिया होता है। जैसे स्टॉक यहाँ पर पहुंचता है, हम लोग यहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं। इसके ब-, आगे की जो स्ट्रेटजीज होती हैं, हड़बड़ी किसी चीज़ की जल्दबाजी मत कीजिएगा। अभी हमने कहा कि आधे लोगों को डबल बुलिश डबल बुलिश का मालूम होगा, आधे लोगों को नहीं मालूम। जिनको नहीं मालूम है तो इस मतलब जाएगा क्या होता है, कब मालूम पड़ेगा, कैसे पता चलेगा, जल्दी से जल्दी पता चल जाए, समय पर धीरे धीरे सारी चीज़ें हम आपको देते चले जाएंगे। अभी के लिए आप जिनको नहीं मालूम है उनके लिए सिर्फ इतना ही है कि ऐसे स्टॉक आप फाइंड करो जो कि 200 के नीचे ट्रेड कर रहे हो और लेटेस्ट स्विंग्स को ब्रेक किया हो। अभी कोई फॉर्मेशन नहीं, सिंपली हम लोग क्या काम कर रहे थे स्टार्टिंग से हमने जो चीज़ आपको बताई है कि अभी हम लोग सिर्फ प्राइस एक्शन के ऊपर प्रैक्टिस कर रहे हैं। प्राइस एक्शन सुप्रीम है, फॉर्मेशंस नहीं। अब हैवेल्स के अंदर देखिए क्या है, हैवेल्स में यहाँ पर देखिए प्राइस ने गिरते गिरते एक स्विंग बनाया, highs lows highs lows high और यहाँ से लो, ये वाला स्विंग इसने ब्रेक किया और ब्रेकआउट के बाद में स्टॉक सीधे ऊपर। टारगेट अभी हमने क्या बताया, 200 Moving Average हमारा टारगेट रहता है, या फिर स्टॉक जब 200 तक पहुंचेगा तो हम लोग कुछ क्वांटिटीज निकाल देंगे और कुछ को आगे के लिए होल्ड कर लेंगे। लेकिन अगर 200 तक नहीं पहुंचा तो 200 तक वेट करते हैं, या फिर 10% का हमारा मिनिमम टारगेट होता है कि हमें उतना चाहिए ही चाहिए, है ना। अब स्टॉक ऊपर की तरफ निकल गया, जाने दो, हम इसके अंदर कोई बाइंग वाइंग नहीं करेंगे, फिर से गिरेगा ये, गिरने दो। गिरने के बाद में जो स्विंग्स फॉर्म कर रहा है यह डबल बुलिश की फॉर्मेशन, डबल बुलिश को जैसे ही प्राइस ब्रेक करेगा हम इसके अंदर फिर से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। 200 के ऊपर, अ, मतलब 200 तक अपनी, अ, टारगेट को लेकर के जाएंगे और इसके ऊपर देख लेंगे कोई बेयरिश सिग्नल मिलेगा तो हम निकल जाएंगे, नहीं मिलता है तो होल्ड करेंगे।
फिर से प्राइस या तो नीचे, अभी देखिए बिल्कुल यहीं पर ही ट्रेवल कर रहा है, तो जाने दो, अभी हम इसके अंदर कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ वेट करेंगे कि प्राइस हमारा गिरे गिरे, गिरने के बाद में जैसे फॉर्मेशंस का ब्रेकआउट होगा हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट। ये क्या है, अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट में कोई एग्जीक्यूशंस नहीं, लेकिन जब प्राइस हमारा नीचे के एरियाज में ट्रेवल करेगा, 200 के नीचे ट्रेड करेगा, और जो स्विंग ये फॉर्म कर रहा होगा उस वक्त डाउन हाइज डाउन स्विंग क्या थे ये वाले, ये स्विंग ब्रेक होने से पहले हमें मालूम पड़ जाएगा ना कि स्विंग कहाँ पर है। स्विंग आइडेंटिफाई करने मतलब ये समझ में आएगा आपको धीरे धीरे किस तरह से स्विंग्स वगैरह आइडेंटिफाई करते हैं। कैंडल के ऊपर कैंडल जिस तरह से क्लोज होती है, कैंडल के नीचे कैंडल्स किस तरह से क्लोज होती हैं, आप लोगों को बताया हमने। जैसे प्राइस हमारे स्विंग्स को ब्रेकआउट मारेगा हम लोग अपना ट्रेड मार, 200 हमारा टारगेट एरिया, प्राइस ऊपर में है, जाने दीजिए जाने दीजिए, हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे, वो चाहे जहां निकल जाए, हमारे किसी किसी काम का नहीं, मेरे किसी मतलब का नहीं है। हम उसी स्टॉक को बाय करेंगे जो नीचे है। जो स्टॉक नीचे है ना वो ऊपर जाएगा ही जाएगा, वो रुक ही नहीं सकता नीचे। लेकिन अभी हमने जैसा बताया ना, टाइम, हमें तो मालूम है स्टॉक ऊपर जाएगा, लेकिन आपने उसको टाइम ही नहीं दिया। एक हफ्ते, 10 दिन, 15 दिन के अंदर अंदर आप आ, क्या बोलते हैं कि उसको एग्जॉस्ट हो गए, अब नहीं रुकेंगे हम, अब निकल जाए। फिर से गलती से कहीं 15-20 दिन के बाद में आपने चार्ट ओपन किया, आपको पता चला तो टारगेट मिल गया। होता यही है, फिक्स्ड इनकम है, हम बार बार आपसे बोल रहे हैं। रिस्क तो रहता है लेकिन सबसे सेफ, अगर मार्केट के अंदर कुछ जो सेफ है वो ये है। 20 ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे आप, ये मान करके चलो विश्वास के साथ 15 ट्रेड्स आपके प्रॉफिट में निकलेंगे। हो सकता है 5 में लॉस हो, आप लॉस बुक करके निकल जाओ, ओवरऑल रहोगे प्रॉफिट में। और ये वो तरीका है, जितनी की जितनी जितनी भी आपने फीस दी है ना, गारंटी के साथ हम बोले सारी की सारी फीस आपकी रिकवर रिकवर हो जाएगी इस सिस्टम के थ्रू, क्योंकि यहाँ लॉस नहीं होगा। ट्रेडिंग में जो चीज़ हम आपको बताएंगे ना वो भी अभी काफ़ी लंबा प्रोसेस अपना है, है ना। अभी तो ये जस्ट एक तरह से स्टार्टिंग है, काफ़ी बड़ा प्रोसेस, उसमें हम ट्रेड एग्जीक्यूट करवाएंगे, आपसे क्या कमियां रही हैं, कहाँ और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, कहाँ हम लोग वीक हैं, उसको धीरे धीरे करके सही कर सकते हैं। लेकिन इन्वेस्टमेंट में इतनी सारी टेक्निक्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। आंख बंद करो, 200 Moving Average लगा लो, स्टॉक को सस्ता होने दो, गिरने दो जितना गिर रहा है। विप्रो का एग्जाम्पल लिया ना, गिरने दो उसको, स्विंग ब्रेक करेगा ना आप मार दो। हम तो विप्रो को इतना लेकर के बुलिश हैं कि उसको जहां पर है वो वहीं से चला जाएगा ऊपर। लेकिन स्विंग के ब्रेकआउट का वेट हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हो सकता है कि स्विंग ब्रेकआउट का वेट आपको लो तो एक फास्ट मूवमेंट आपको मिल जाए, वरना 2 4 10 क्वांटिटी आप लोगों के अंदर अगर कैपेसिटी है तो विप्रो के अंदर कुछ क्वांटिटी लेकर के रख दो, आप लॉस नहीं करोगे, गारंटी आप लॉस नहीं करोगे। टाटा कंज्यूमर है, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स उठा के रख लो अपने पास। आज कोई भी ट्रेडिंग के पर्पज से हम लोग डिस्कशन नहीं कर रहे, मतलब intraday से रिलेटेड। अब इसको हम क्यों बोल रहे हैं ना टाटा कंज्यूमर में, क्योंकि इसने काफी दिन पुराना अपना एक रेजिस्टेंस एरिया ब्रेक किया है। ये टाटा कंज्यूमर को लेकर के भी मतलब अगर हम लोग देखें तो टेक्निक्स के अकॉर्डिंग हम इसके अंदर कोई एग्जीक्यूशन करने के काबिल है नहीं।
रूल ये बोलता है कि इसको नीचे की तरफ गिरने दो, गिर के जब ये ऊपर जाएगा ना तब हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। लेकिन जब विप्रो को हम देख रहे हैं ना तो विप्रो बहुत अच्छा दिख रहा है, गिरने स्विंग का ब्रेकआउट हो जाए तो आप ट्रेड मार दो। और वहीं आप देख रहे हो अपने इसको टाटा कंज्यूमर को लाइंस डिलीट करते हैं, टाटा कंज्यूमर, तो टाटा कंज्यूमर बिल्कुल एवरेज पर है। जावेद जी f&o के उस स्टॉक्स हम लोग उठाएंगे, निफ्टी 50 के उठाएंगे और निफ्टी 100 के उठा लेंगे बहुत ज़्यादा। f&o में भी हम लोग वही स्टॉक्स उठाएंगे जो कि 500 या 1000 रुपए से ऊपर ट्रेड कर रहा होगा, मतलब ठीक ठाक वॉल्यूम के साथ उसके अंदर काम चल रहा होगा। कोई स्टॉक सिलेक्शन इसके अंदर नहीं। आईफोन अभी हमने क्या बताया, 5 से 10% का टारगेट हम लेकर के चलेंगे और अगर 200 Moving Average के नीचे हमने अगर ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो 200 की एवरेज हमारा टारगेट एरिया होगा। अच्छा स्टॉक जावेद जी हम इसलिए बोल रहे हैं ना क्योंकि अब जब आप इस तरह के स्टॉक्स उठाओगे तो फिर आपको बहुत एनालिसिस करनी पड़ेगी, आपको उसके अंदर पीई रेशियो देखना पड़ेगा, आपको ये देखना पड़ेगा जो कंपनी है उसके ऊपर कितना कर्जा है, वो पिछले 2 साल से प्रॉफिट दे रही है, पिछले 3 साल से कितना रिटर्न दिया, इधर 6 महीने में कितना रिटर्न दिया, पिछले 10 साल से उसने कितना रिटर्न दिया, इसने 1 वीक में कितना रिटर्न दिया है ना। ये सारी चीजें हम लोग फिर देखने लग जाते हैं। तो जब आप इस तरह के स्टॉक्स को उठाओगे तो इसमें होगा क्या कि एक तरह से फिर एनालिसिस करनी पड़ेगी आपको। निफ्टी 50 में क्या है, जो स्टॉक अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा निफ्टी 50 से बाहर हो जाएगा। यही तो होता है हर बार। कितने स्टॉक्स चले गए, यस बैंक जब तक अच्छा चला तब तक रहा, उसके अंदर फिर बाहर कर दिया गया उसको और आपका श्री सीमेंट आ गया। तो निफ्टी 50 से अगर आप स्टॉक उठाओगे तो वो होंगे ही अच्छे। विप्रो है, निफ्टी 50 का स्टॉक उठा लो, कहीं नहीं जाने वाला ये। टाटा के स्टॉक्स के ऊपर नजर बना के रखो, 200 से दूर जाने दो, उसको नीचे की तरफ गिरने दो, उठा के रख लो अपने पास। स्ट्रॉन्ग उठा, स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स उठाओगे ना तो बहुत ज्यादा एनालिसिस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। 200 को लगा रहो बस चार्ट के ऊपर, बहुत ज्यादा देखने की जरूरत। हफ्ते में एक दिन आप देख लो कि कौन से स्टॉक लेवल पर आया है, आराम से चिल मारो। 70% क्वांटिटी जो आपके कैपिटल है ना उसको आपने इन्वेस्टमेंट में लगा दिया है। 30% लॉस हो गया, हम 30% के साथ ना गेम कर रहे हैं, सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्लास में जो चीज़ें बताई जा रही है उसकी हम प्रैक्टिस, लेकिन 30% के साथ में सिर्फ 30 रुपये हमने लगा रखे हैं उसमें। बाकी जो हमारा बड़ा इन्वेस्टमेंट है ना वो इन्वेस्टमेंट चल रहा है।